Hello friends, welcome back our channel. आप सभी का आपके अपने चैनल पर स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं DAV SCHOOL के अंदर TGT, PGT, PRT plus librarian और नॉन टीचिंग स्टाफ की वैकेंसी आई है। काफ़ी सारी वैकेंसी है, आप यहाँ पे क्वालिफिकेशन देख सकते हो। ऑलमोस्ट सभी सब्जेक्ट्स में ये आपकी वैकेंसी अवेलेबल है। यहाँ पे आप देखो भाई, टीजीटी और पीजीटी के लिए मिनिमम जो है फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए और आपका टेट क्वालिफाइड होना चाहिए स्टेट गवर्नमेंट या सीबीएसई, पीआरटी और टीजीटी के लिए, ठीक है। मतलब आपका जो टेट की जो रिक्वायरमेंट है वो पीजीटी और जो है सॉरी टीजीटी और पीआरटी के लिए है। इसके बाद है कॉन्ट्रेक्चुअल अपॉइंटमेंट में also be considered for one academic session only without seat और सी टेट और एसटेट इफ़ रिक्वायर्ड, ठीक है। तो कॉन्ट्रैक्चुअल अपॉइंटमेंट जो है वो आपका एक साल के लिए बिना जो है सी टेट एसटेट के भी जो है कंसीडर कर सकते हैं। For teaching candidate will not be allowed to appear for the post of teacher in any subject and grade without B Ed degree, यानी कि आपको जो है बिना बीएड की डिग्री जो है ये अलाउ नहीं करेंगे, आपके पास जो है बीएड होना ही होना चाहिए, ठीक है। तो बीएड आपका होना चाहिए, चाहे आप किसी भी सब्जेक्ट से क्यों ना हो। उसके बाद लाइब्रेरियन की बात करें तो उसमें आपका जो है कंप्यूटर की knowledge plus B library M library ये आपके पास होना चाहिए और उसके बाद कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन की अगर मैं बात करूँ तो आपका जो क्वालिफिकेशन है नॉन टीचिंग स्टाफ का LDC लोअर डिवीज़न क्लर्क और अपर डिवीज़न क्लर्क और असिस्टेंट के लिए कैंडिडेट मस्ट ग्रेजुएट, आपके पास ग्रेजुएट होना चाहिए और जो है कॉमर्स को ये प्रेफर करेंगे। Knowledge of nothing drafting, typing, accounting, computer with Tally, ठीक है। तो ये आपके पास जो है यहाँ पे रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। लैब अटेंडेंट पोस्ट के लिए candidate must be graduate in science या फिर बीसीए, यानी कि जो बीसीए वाले स्टूडेंट हैं वो लैब अटेंडेंट के लिए यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन जो है या तो साइंस में या फिर आपके पास बीसीए होना चाहिए, ठीक है। अगर हम यहाँ पे शेड्यूल और वेन्यू की बात की जाए कि आपका एग्जाम जो है कब होगा, तो written test for all teaching and non teaching जो है कैंडिडेट विल हेल्ड इन दस मई दो हज़ार तेईस at Geeta Devi DAV school, Bhandarkola, Satar road, Deoghar from दस ए एम, मतलब दस बजे जो है आपका यहाँ पे रिटन टेस्ट होगा दस मई को। तो जो भी बच्चा इंटरेस्टेड है वो कर सकता है। ये वैकेंसी कहाँ से आ रही है, एज लिमिट क्या होगी वो देख लो। ये जो है आपका DAV SCHOOL जोन एच से आ रही है झारखंड में, और इसमें काफ़ी सारे स्कूल, काफ़ी सारे जोन जो है यहाँ पे हो रहे हैं, जैसे आपका डियोघर, चित्रा, जामतारा, टोपा, पाकुर, महेशपुर, गोडा, गिरिडीह, तो ये सारे स्कूल जो हैं वो इसके अंडर आएंगे। तो आपके यहाँ पे स्कूल्स की अगर हम बात करें, record and fluency in English, mathematics, physics, chemistry, biology, general science, English, commerce, computer science, social science, economics, history, Hindi, Sanskrit, music, physical education and E double E, D P and non teaching like आपका library, U D C, L D C और स्कूल, ठीक है। झारखंड जोन में जो भी आ रहे हैं वैकेंसीज़ की डिटेल आपको पता चली गई है कि कौन-कौन से आपके सब्जेक्ट रहेंगे।
तो कंप्यूटर वाले कंप्यूटर के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं और लैब अटेंडेंट के लिए भी कर सकते हैं, क्योंकि लैब अटेंडेंट में भी आपके पास बीसीए मांगा हुआ है तो डेफिनेटली आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारी जो है कहाँ पे है तो आप देख सकते हो। ऑब्वियसली सैलरी स्ट्रक्चर आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा। मैक्सिमम एज लिमिट की बात की जाए तो फ्रेश कैंडिडेट जो है वो आपका is thirty five years to apply in any query. आपको यहाँ पे वेबसाइट दे रखी है W W dot B N S D A V G R D dot O R G, ठीक है। There is no vacancy in the opted area, the selected candidate may get chance in school of other area as per vacancy. पाँच सौ रुपये का यहाँ पे आपका एप्लीकेशन फ़ीस रहेगा, जो कि आपको लिंक दे रखा है वेबसाइट पे, वहाँ पे देना है। लास्ट डेट जो है सबमिशन की छः मई दो हज़ार तेईस है, यानी कि दस मई को आपका जो है रिटर्न होगा, छः मई आपकी लास्ट डेट है। यहाँ पे आपको कोई टी और डी ए नहीं मिलेगा। दो फोटो जो है, दो साइज़ की, दो two photo passport size photograph. List of short listed candidate जो है वो आपको बाईस मई 2023 को इनकी वेबसाइट पे शो हो जाएगी। आपको पता चल जाएगा कि आपका इंटरव्यू में नाम आया है कि नहीं आया है, और फर्दर जो है फिर आपको इंटरव्यू के लिए ये लोग कॉल करेंगे। अब मैं एक बार आपको ऑफिशियल वेबसाइट दिखा देती हूँ। ये आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है जो आपको लिंक दे रखा था, बाकी लिंक मैं आपको टेलीग्राम पे ही प्रोवाइड करवा दूँगी। तो यहाँ पे जो है candidate shall be eligible to face the interview viva, the candidate must face the interview at a venue they had opted in their preference. तो सारी चीज़ें दे रखी हैं। तो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जॉब एप्लीकेंट्स, यहाँ से आपको इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, प्लस ऊपर वाले से जो है आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इस तरीके से आपको जो है ये पता चल जाएगा कि किस तरीके से ये सारी वैकेंसीज़ की डिटेल दे रखी हैं, क्या क्या है। इसको प्रोसीड करेंगे भाई यहाँ पे, तो यहाँ पे आपका लॉगिन आ जाएगा, या फिर आप नए रजिस्ट्रेशन से लॉगिन करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आप जो है इंटरेस्टेड हैं तो डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं। दस मई को इंटरव्यू है और उसके बाद बाईस मई को रिजल्ट आएगा, उसके बाद जो है आपको इंटरव्यू का पता चल जाएगा, फिर यहाँ पे आपको जॉब मिल जाएगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.